हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel something new with Gargi में। कैसे हैं आप सब? आज हम फिर से वेस्ट मटेरियल का D I Y करके एक सुंदर सा showpiece बनाने वाले हैं। D I Y में कलर करने के बाद जब ये पेंट शीशियाँ खाली हो जाती हैं तो ये ऐसे ही वेस्ट पड़ी रहती है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसी खाली डिब्बी पर कुछ क्रिएटिविटी की जाए। मैं इसको बनाने के लिए moldit clay का यूज़ कर रही हूँ। moldit clay में दो पैकेट आते हैं, एक रेसिन बेस और एक हार्डनर। इन दोनों को मिलाकर क्ले तैयार किया जाता है। moldit clay की जगह आप होममेड क्ले का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने इसको मिक्स कर लिया था अच्छे से। अब मैं इसके बेस पर फेविकॉल लगाकर इसको इस पर कवर करूँगी। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि होममेड क्ले कैसे बनाई जाती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको बताऊंगी कि होममेड क्ले कैसे तैयार की जाती है। वो सस्ती भी पड़ती है और ईजी भी रहती है। मैंने शीशी पर पूरी तरह से फेविकॉल लगा लिया था। ये fevicol M R है जो आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप पे इजीली मिल जाएगा और आप ऑनलाइन भी इसे परचेज़ कर सकते हैं अमेज़ॉन पे। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। मैंने इसमें जो भी चीज़ों का यूज़ किया है मैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। मैं इसको एक fairy house का शेप देने वाली हूँ, तो इसको अच्छे से कवर कर लेंगे, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। moldit clay बहुत जल्दी ड्राई होने लगता है, इसलिए आपको थोड़ा थोड़ा ही मिलाकर इसको काम करना है। और अगर बनाते बनाते भी ये ड्राई होने लगे तो आप हल्का सा पानी का हाथ लेके इसको थोड़ा थोड़ा स्मूथ करते हुए काम कर सकते हैं। fairy house के टॉप का शेप देने के लिए मैंने टिश्यू पेपर को रोल करके इस पर लगाया है ताकि थोड़ा बेस बन सके इसका। अब टिश्यू पेपर को शेप देने के बाद मैं इसको भी क्ले से कवर कर रही हूँ। टिश्यू पेपर के ऊपर मैंने शेप देने के लिए बच्चों वाली क्ले यूज़ कर ली। मेरे पास ऐसे ही वेस्ट पड़ी थी, जो कलरफुल क्ले बच्चों की आती है ना, वही वाली मैंने यूज़ कर ली, क्योंकि इसके ऊपर भी हमें moldit clay का एक टॉप कोट करना पड़ेगा। तो मैंने सोचा वो वाला moldit clay क्यों वेस्ट की जाए, बच्चों वाली क्ले भी यूज़ कर लेते हैं। वो तो वैसे भी अंदर छुप जाएगी तो दिखनी तो है नहीं है। अंदर क्ले से एक कोट शेप देने के बाद मैंने बाद में moldit clay से थोड़ा लीफ का शेप देकर ऊपर का टॉप कवर करना शुरू कर दिया। आप चाहें अपनी पसंद का कोई सा भी शेप आप अपनी मर्ज़ी से दे सकते हैं। fairy house आप अपने हिसाब से किसी भी शेप में बना सकते हैं, क्योंकि fairy house किसी भी तरह का हो सकता है। अच्छा, वैसे fairy house पसंद किस किस को है? मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है। जब भी मैं कभी फेरी टेल्स देखती हूँ तो उनके जो घर होते हैं उनको देखकर ऐसा लगता है कि काश रियलिटी में भी ऐसा होता। फेरीज़ के घर कितने सुंदर होते हैं ना, रंग बिरंगे से, इतने कलरफुल, इतने क्यूट होते हैं ना, ऐसा मन करता है हम भी वहीं जाकर रहने लग जाएं। आप लोगों को भी ऐसा लगता है क्या? मुझे तो लगता है।
और आपसे बातें करते करते fairy house का जो टॉप पोर्शन मुझे देना था वो पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी डिटेलिंग और ऐड करूँगी, उसके बाद हम इसे ड्राई होने के लिए रख देंगे। मैंने इसके टॉप को उल्टे फ्लावर के डिज़ाइन दिए, तो अब मैं पीछे जो फूल पकड़ने की जो डंडी होती है उसको बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो थोड़ा मोड़ के और इस तरह से डिज़ाइन दिया है मैंने। अब मैं इसको ड्राई होने के लिए रख दूँगी, उसके बाद हम इसमें कलरिंग करेंगे। जब तक ये fairy house ड्राई हो रहा है आप मेरी वीडियो को लाइक he कर दीजिए और थोड़ा बहुत शेयर भी कर दीजिए, और चैनल अच्छा लगता है तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मैंने इसको ड्राई होने के लिए रख दिया था और ये अभी पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसमें हम कलर ऐड करेंगे। fairy house बहुत कलरफुल होते हैं, तो आप अपनी पसंद का कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अपनी इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग आप कुछ भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, कैसा भी कलर यूज़ कर सकते हैं, ये सुंदर ही लगेगा। मैं इसमें नियॉन ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। अब मैंने इसमें कलर कर लिया था और एक डेढ़ घंटा इसको ड्राई होने के लिए रख दिया था। अभी पूरी तरह से ड्राई हो गया है। अब मैं इसके कुछ डोर और विंडोज़ बनाऊंगी फेरी, क्योंकि fairy house है तो डोर और विंडोज़ तो होनी चाहिए ना, तो वो बनाऊंगी। मैंने क्ले से ही एक छोटा सा डोर बना दिया था और उसमें एक छोटा सा हैंडल भी ऐड किया था, और फिर नाइफ़ की हेल्प से उसमें थोड़ा सा डोर जैसा शेप देने का ट्राई किया था। डोर बनाने के बाद मैंने इसमें एक विंडो बनाई और है ना, मुझे ये सब बनाने में ना बड़ा मज़ा आ रहा था। आप भी ट्राई करना, आपको भी बड़ा मज़ा आएगा।
डोर और विंडो बनाने के बाद मैंने इसमें छोटी छोटी डिटेलिंग और ऐड की थी ताकि ये और सुंदर लग सके। डिटेलिंग ऐड करने के बाद मैं इसको थोड़ा सा कलर कर दूंगी और उसके बाद मैं इसको ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी। और ये है इसका फाइनल लुक। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा लग रहा है। आप भी इसे ट्राई करिएगा और मेरे साथ शेयर कीजिएगा। इसके साथ ही मैंने एक मशरूम हाउस भी बनाया था। अगर आप उसका वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा, मैं उस वीडियो को भी रिक्रिएट करूँगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।